तनहाई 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 दोनों को पास ले आए प्यार में बह गई दो दिल मौज ये कैसी आई प्यार में बह गए दो दिल, मौज ये कैसी आई, आज हबाओ ने बंसी बजाई, बिन कह दिल की बात बताई, लेडू भी मेरे पागल मन को, तेरे प्यार की ये गहराई तन हाई, तन हाई, तन हाई, दोनों को पास ले आई, प्यार में बह गए दो दिल, मौज ये कैसे आई, हेलो फ्रेंट, दिस इस विजयराज पुस्पन, वेलकम टू लर्नर आईजवाई वियर पी, तो आईए हम लोग, आज अनुपात समानुपात का एक और अगला वीडियो देखते हैं, पार्ट शुरुआत हो रही है, नाइन की, इसके पहले आपने वन से लेकर एट तक विडियो देखा, जिसमें आप हर तरह के कोस्टन का अभी तक आपको दर्शन हुआ, तो मैं बिल्कुल बेसिक से लेकर आपको एडवांस लेबल तक अनुपास समानुपात परहूंगा, यह लगातार अभी विडियो चलेंगे, तो अगर आपको किसी भी परकार की समस्या आती है, तो आप कमेंट बॉक्स में करें, और लाइक शेर कमेंट करते रहिएगा, और अगर आप नए भी वड़ता है, तो पूरा विडियो देखने के बाद आप इस चानल को सब्सक्राइब भी कर लिजे, तब तक आप स्क्रीन पर नजर रखे और देखे कोस्टन कैसे बनाई जाती है अनुपास समानुपात का, 504 बिद्यार्थियों वाले एक बिद्याले मे लर्के और लर्कियों की संख्याओं का अनुपात है 13-11, देखे, लर्का यानि बवा और गर्ल, बवा है 13 और गर्ल है 1 लर्का 5 12 लर्कियां और भरती कर ली जाए, जितना लर्कियों समें से 12 और लगा दिया जाए, सामिल कर ले जाय, तो नए अनुपात पूछ रह भा है भी द्यार थी है, तो टोटल रियल भैलू कितना है 504, लेकिन लड़का लड़की दोनों मिला कियो अनुपात में टोटल कितना है, 13, 14, 24, 24 तो निया और तालीस और एक, यानि अनुपात एक बरावर कितना हो जाएगा, तो अनुपात 11 बरावर निकाले गाते कितना हो हो जाएगा, एक गारा, एक गारव दुनी 22, 21, 231 और अनुपात 13 बरावर निकाले गाते कितना हो जाएगा, एक इस गुने 13, यानि 13, 13 दुनी 26, 27, 27, यही ना आपका होगा, अब सोचिए लरका है आपको 273 और लरकी कितना हो गया, 21, करा कि 12 लरकिया और भरती कर ली जाती है, तो पहले से 231 और भरती कर लिजेगा, तो कितना हो जाएगा, दो आएक तीन और तीन आएक चार अबटा में दो, यही ना होगा, तीन से तीन माश्रताइस और एक, तीन से तीन अटे चोविस एक, और कटेगा, नहीं कटेगा, तो कितना आ गया, 91 अनुपात, 81, यही न है, तो 12 आप लर्की में बरहा दिजे, तो 243 हो जाएगा, और काटिएगा उसको, तो 91 अनुपात, 81 हो जाएगा, जो नुबर कुशन है, कि किसी कक्छा में लर्कों की संख्या, लर्कियों की संख्या, की अपक्छा 12 प्रतीसत अधिक है, तो कक्छा में लर्कों एबम लर्क की संख्या का अनुपात क्या हो, देखेगा, कता है कि लर्कों की जो संख्या है, लर्कियों की अपक्छा 12 प्रसंट जादा है, तो आप ही बताइए, कि लर्का के संख्या अगर, मा लिजे, लर्कियों की अपक्छा 12 प्रसंट जादा है, तो अगर लर्की होगा 100, तो लर्क लड़क्व की संक्या 112 लरकी से तुल नाकिया जा रहा है तो जिससे तुल नाकिया जाता है उसको नीचे और जौ दिया जाता हो उपर तो so 12 परसंट जादा है लर्का लरकी से लर्की 100 लरका हो गया 112 ृ… आप इसको के जिएगा 4 दुनियाट चार अठे 32 चार दुनिया चार पचे 25 यानि 28 सनुपात कितना हो जाएगा पचीस होगा तो कक्छा में लड़का एवं लड़कियों की संख्या कानुपात जो होगा वह होगा 28 अनुपात 25 होगा समझे ना गर नहीं समझे तो फिर से वीडियो को बैक करके देख लिजेगा अगला कोश्चन है बिलकुल आसान कोश्चन है और बड़ा लाजवाब भी है संख्याओ 6,7,15,17 में से प्रतेक में कौन सी संख्या जोरने पर परिनामी संख्याओ समानुपाती हो जाएगे समानु तो बराबर हो जाएगे 6,7,15,17 आप ही गौर कीजिए इसको बनाने का तरीका है कि हमानों लेकर देखते हैं कि कौन सी संख्या जोरेंगे हम पहला अप्शन लेते हैं अगर इसमें हम 6 जोर दी सम में अगर 6 जोर दी है तो जगा 12 यह हो जगा 7,13 यह हो जगा 21 और यह हो जाएगा गलत दूसरा अप्शन अगर लिजेगा तो 6,5,11 देखें अप्शन लेकर देखते हैं 6,5,11 और 7,5,12 और 15,5,20 और 17,5, कितना होगा 22 यह भी नहीं होगा क्या होगा बराबर आएगा कभी यह दोनों इसके नहीं तीसरा अप्शन 4 लेकर देखें 6,4,10, 7,4,11, 15, 17,4,21 देखें तो यह भी बराबर होगा इसका मतलब है कि आपकोर्स चौथा अंसर तो होगा ही यानि अगर इसे हम चेक करें यानि करा कि प्रतेक में कितनी संख्या जोड़ी जाए कौन सी संख्या जोड़ी जाए कि संख्या समानु पाती हो जाए तो हम 3 जोड़ के इसको तो हमारा आंसर कौन हो गया तीन नंबर आंसर हो गया मैं आसा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा ही नहीं वहूत ही अच्छा लगा होगा तो देर किस बात की आप इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब किजी और उसके बाद बेल आइकन बगल में घंटी का जो बटन दिख रहा है उस पर आप दबा दीजिए और दबा के नहीं छोड़िएगा जब तक आपको यह घंटी जो है इस पर ऐसा नहीं आए तब तक नहीं छोड़िएगा और यह तभी आएगा जब तीन अप्शन होगा नन का प्रश्निफाइड का और लास्ट में होगा और इस आ पर दबाईएगा कि इस पर दो ऐसे आजाएगा तो आप इस तरीके से अगर कर लेते हैं तो जब भी मैं वीडियो अफ्लोड करूंगा आपको सबसे पहले नोटिफिकरिशन पहुंचेगा और मैंने आप जानते हैं कि जीरो से हीरो बनना अब बिलकुल आसान है बना जा सकता है बसरते आप एक एक वीडियो को देखिए समझिए समस्चे आती है कमेंट बॉक्स में कि आप कमेंट करिए तो मिलते हैं एक और बहतरने वीडियो के साथ तब तक आप जहां भी रहे अपना और परिवार का ख्याल लखे क्योंकि जान है तो जहान मिलते हैं फिर थैंक्स पर वाचिंग कीप वाचिंग जै हिंग जै भारत